नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। विकासशील इंसान पार्टी यानी कि VIP, VIP अध्यक्ष मुकेश सहनी जो महागठबंधन का हिस्सा है और महागठबंधन का हिस्सा होने के नाते बिहार में आरजेडी की तरफ से उन्हें तीन सीटें भी दी गई हैं। आरजेडी के साथ गठबंधन में आते ही मुकेश सहनी को तीन लोकसभा सीटें मिल जाती हैं, लेकिन मुकेश सहनी को लेकर अब खतरा मंडराता हुआ नजर आ रहा है। मुकेश सहनी पर एक मुश्किलों के बादल मंडराते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि मुकेश सहनी से अब वाई प्लस सुरक्षा छीन ली गई है। वाई प्लस कैटेगरी की सिक्योरिटी मुकेश सहनी को पिछले साल फरवरी में गृहमंत्रालय द्वारा दी गई थी, लेकिन अब लोकसभा चुनाव के मद्देनजर Y plus security उनसे छीन ली गई, जिसके बाद ये कहा जा रहा है VIP के तमाम नेताओं के जरिए कि ये एक तानाशाही है। तानाशाही के जरिए दिखाना चाहते हैं कि सत्ता की पावर कितनी है कि आपको सुरक्षा वो दे भी सकते हैं और आपसे सुरक्षा छीन भी सकते हैं। मुकेश सहनी की पार्टी आग बबूला होती हुई नजर आई, गुस्से में नजर आई और मुकेश सहनी से छीनी गई ये सुरक्षा को लेकर ये कहा गया कि ये सरासर तानाशाही को दर्शाता है। जहां Y plus security Mukesh Sahani से छीनी गई, तो वहीं मुकेश सहनी बीते दिनों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर भारतीय जनता पार्टी पर कई तीखे हमले करते हुए भी नजर आए। मुकेश सहनी ने तो ये तक भी कह दिया कि भारतीय जनता पार्टी का काम ही क्या है, सिर्फ तालियां बजाना है और तालियां बजवाते हुए जनता को मूर्ख बनाने का काम भारतीय जनता पार्टी का है। और बिहार में इस बार भारतीय जनता पार्टी यानी कि पूरा एनडीए दल हार का सामना करता हुआ नजर आएगा। मुकेश सहनी का ये दावा है, लेकिन Y plus security छीनने के बाद मुकेश सहनी की पार्टी सड़कों पर उतरती हुई नजर आई और विरोध प्रदर्शन करती हुई भी देखी जा रही है। क्या मुकेश सहनी से सुरक्षा को लेकर ये जो मुद्दा उठता हुआ नजर आ रहा है, जो Y plus security छीनी गई है, हटाई गई है, क्या ये सही है? क्या है आपकी राय? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।